Yahan Main Ghar Ghar Kheli.
आभा ने तुम्हें जल्दी घर आने के लिए फोन किया था या नहीं? मैंने पूछा फोन किया था या नहीं? इतनी देर से क्यों आई हो?
कनिका, क्या हुआ? रो क्यों रही हो? हाँ प्रकाश भैया, आप कनिका के साथ कैसे?
शायद इनकी गाड़ी खराब हो गई थी, ये तो पैदल ही आ रही थी। शायद इन्हें चक्कर आ गए और ये बेहोश होकर सड़क पर गिर पड़ी। हम वहीं से जा रहे थे, हमने इन्हें देख लिया और सीधा डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने कहा है कि इनका हीमोग्लोबिन काफ़ी कम हो गया है।
I am sorry पापा, I am really sorry.
उन्होंने ये भी कहा है कि इन्हें आराम की सख्त ज़रूरत है और इन्हें अकेले कहीं बाहर ना जाने दें। कनिका जी, कनिका जी।
कनिका,
ठीक ठीक तो है, ले जा ले जा इसे, इसे कमरे में ले जा।
Thank you Prakash बेटे।
नहीं नहीं अंकल, ऐसा मत कहिए। आभा के घर की इज्जत हमारी इज्जत है। हम चलते हैं, इजाजत दीजिए। नमस्ते।
नमस्ते बेटे।
भगवान का लाख लाख शुक्र है माँ जी, हमारी कनिका ठीक ठाक घर लौट आई। लेकिन अब लड़के वालों को कैसे बताएं हम कि हमारी बच्ची समय पर क्यों नहीं पहुंच पाई। कनिका हमारी लापरवाह बिल्कुल नहीं है, लेकिन वो लोग तो सुना के चले गए ना। और एक तरीके से ठीक भी है माँ जी, जिस बच्ची के सर पर माँ का साया ना हो उसे ऐसी बातें सुननी पड़ती है।
तुम सही कह रहे हो रंजीत, बच्चों के सर पे माँ का साया बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है।
राघव भैया, हमें लड़की वाले बहुत पसंद आए। अब अगर लड़का और लड़की एक दूसरे को पसंद करे तो बात बन जाए।
अरे आओ आओ दूल्हे राजा आओ।
प्रकाश इधर आओ बेटा, आज लड़की वाले आए थे, हमें तो लोग बहुत अच्छे लगे। एक बार तुम अगर लड़की को देख लो।
माँ, इतनी जल्दी क्या है?
प्रकाश, तुम फिर से ये सब शुरू मत करना। और तुम्हें आने में इतनी देर क्यों हो गई?
हम स्वर्ण भवन गए थे माँ।
तुम तुम स्वर्ण भवन क्यों गए थे बेटा?
हम जब काम से वापस आ रहे थे माँ, तो हमें रास्ते में कनिका जी मिली। उनकी तबीयत ठीक नहीं थी और वो बेहोश होकर सड़क पर गिर गई। तो हमने सोचा उनको ठीक से घर पहुंचाते हैं, बस।
लेकिन कनिका को तो लड़के वाले देखने के लिए आने वाले थे। कुछ गड़बड़ तो नहीं हुई? ठीक है ना वो? आ, हम आभा से अभी फोन करके पूछते हैं।
हेलो।
आभा, प्रकाश कह रहा था कि कनिका रास्ते में बेहोश होकर गिर गई। अब तबीयत कैसी है उसकी?
जी मैम, कनिका अब ठीक है।
शुक्र है भगवान का, कुछ ऊंच नीच नहीं हुई।
अब तीन चार दिनों में फिर से रिश्ते की बात छेड़ सकते हैं ना?
नहीं माँ, अब उस घर में बात आगे नहीं बढ़ेगी। असल में कनिका देर रात तक बाहर थी तो सब बहुत परेशान थे और लड़के वालों ने उसका बहुत गलत मतलब निकाला और और ऐसा कहा कि बिन माँ की लड़की है इसलिए संस्कार नहीं है। ये सब सुनकर पापा को बहुत बुरा लगा है माँ।
कोई भी बाप ये बात सुनकर दुखी होगा बेटा। एक अकेले पिता को बच्चों को संभालना बहुत कठिन होता है। हमारे शास्त्रों में लिखा है, एक आचार्य दस ब्राह्मणों के बराबर होता है और एक उपाध्याय दस आचार्यों के। एक पिता दस उपाध्याय के बराबर होता है और एक माँ सौ पिताओं के बराबर।
पापा बहुत अकेला महसूस कर रहे हैं माँ।
वो तो होगा ही बेटा, इसी उम्र में तो सबसे ज्यादा जीवन साथी की जरूरत होती है। ऊपर वाला है, वो सब ठीक करेगा।
जी माँ, रखते हैं।
बहना, क्या कहा आभा ने? सब ठीक तो है ना?
पता नहीं,
वो आ, कनिका की तबीयत कैसी है?
लड़के वाले इंतजार करके चले गए। बहुत देर तक कनिका नहीं आई तो वकील साहब को भला बुरा कहा, कहा कि बिन माँ की बेटी है, उसके संस्कार अच्छे नहीं हैं। वकील साहब को बहुत बड़ा सदमा पहुंचा है।
अकेले पिता को जिसने कभी कोई कमी न रहने दी हो अपने बच्चों की परवरिश करने में, उसे अपने बच्चों के बारे में ऐसा सुनने को मिलेगा तो कितनी तकलीफ हुई होगी, इसका अंदाजा हम लगा सकते हैं। बहना, अपनी पत्नी की बहुत कमी महसूस कर रहे होंगे वकील साहब।
अरे बिन माँ के बच्चों का यही हाल होता है। क्या हमने देखा नहीं कनिका कितनी बिगड़ी हुई और जिद्दी लड़की हो गई है?
क्या कह रही हैं आप भाभी, ऐसा नहीं कहते।
मैं अपना मुंह बंद रखूंगी, मगर दुनिया का मुंह कौन बंद करेगा? आज एक रिश्ता टूटा है, परसों दूसरा टूट जाएगा। मैं तो कहती हूँ वकील साहब को दूसरी शादी कर देनी चाहिए। अरे अरे अरे, ये क्या इतना महंगा कब तोड़ दिया? पता है कितने का था? मेरा भाई भेंट लाया था राखी पे।
अरे शीतल, शी, शीतल, चलो चलो चलो।
देखिए ना कितना अच्छा महंगा वाला सेट उसने खराब कर दिया।
कोई अरे अरे जो हो गया सो हो गया ना, चलो अंदर चलो, अंदर चलो, चलो। अरे चलो ना, चलो चलो।
समझते नहीं है।
प्रकाश, तुम जरा चलो मेरे साथ, आप जरा ये सब साफ करके रखिए।
अरे बिन माँ के बच्चों का यही हाल होता है। कनिका कितनी बिगड़ी हुई और जिद्दी लड़की हो गई है।
माँ के होते हुए भी मेरी बेटी को ऐसी बातें सुननी पड़ रही है और उन्हें अकेले इतना कुछ सहना पड़ रहा है। इस समय उन्हें सबसे ज्यादा जरूरत मेरे साथ की है और मैं नहीं, मैं अब और नहीं सहने दूंगी उन्हें अकेले ये सब। मुझे उनके पास जाना ही होगा।
कनिका लो दूध पी लो। कनिका वीकनेस हो गई है, दूध पी लो। एक बात पूछूं, ये जो बाहर तुम्हें चक्कर सा आ गया था, ये सचमुच था या कोई और चक्कर है?
आपको क्या लगता है भाभी?
Naughty girl, too much.
एक आप ही तो हैं जो मुझे सच में समझती हैं।
हाँ। अच्छा एक बात बता, अगर ये सब कुछ झूठ था तो वो डफर स्वर्ण प्रकाश तेरी हेल्प के लिए कैसे आ गया?
भाभी, हॉट न्यूज। आपको पता भी है प्रकाश क्या करता है?
क्या?
प्रकाश ऑटो चलाता है, auto. What? He's auto वाला। जब पापा का मुझे फोन आया हाँ? तो मुझे अपने फ्रेंड्स को छोड़कर भागना ही पड़ा। गाड़ी खराब थी तो मुझे ऑटो लेना पड़ा। तो देखा ऑटो कौन चला रहा था? प्रकाश चला रहा था ऑटो। गॉड, मुझे पता था कि पापा बहुत गुस्से में है, इसलिए खुद को बचाने के लिए मैंने उसे झूठी कहानी सुनाई और वो बुद्धू मान भी गया मेरी हेल्प करने के लिए। मुझे पता था कि पापा उसकी बात का विश्वास तो जरूरी कर लेंगे और उसे मैंने बुद्धू बना दिया।
ये सब तो ठीक है कनिका, लेकिन प्रकाश ऑटो चलाता है ये अपने आप में बहुत बड़ी खबर है। करण का साला ऑटो वाला।
पर भाभी, ये बात अभी किसी को भी पता नहीं चलनी चाहिए। इस ट्रम्प कार्ड को हम सही टाइम पे यूज करेंगे।
Not bad.
आभा को सबक सिखाने के लिए।
हमारी शादी के लिए लोग आने लगे हैं, मगर जब उन्हें पता चलेगा कि हम क्या काम करते हैं तो तो क्या होगा। लेकिन क्या करें, हम किसी को सच बता भी तो नहीं सकते। कैसे भी करके हमें ये शादी टालनी होगी। हाँ।
इसी उम्र में तो सबसे ज्यादा जीवन साथी की जरूरत होती है।
क्या बात है आभा, क्या सोच रही है?
कुछ नहीं दादी, माँ से बात कर रहे थे, बस उसी के बारे में सोच रहे हैं।
क्या बेटा?
हम सोच रहे थे दादी, इंसान अपनी पूरी जिंदगी काम करने और बच्चों की परवरिश करने में गुजार देता है। एक समय आता है जब उसे खुद के लिए वक्त मिलता है और और अगर जीवन साथी कोई ना हो तो तो कितना अकेलापन महसूस होता होगा।
तो जग्गू के बारे में बात कर रही है ना? सही कह रही है बेटा। हमने देखा है जग्गू को अपने अकेलेपन से लड़ते हुए, किसी पर जाहिर नहीं होने देता था, बस अंदर ही अंदर घुट के रह जाता था।
पिता बधे परमारथ मोही, राखा राम निहोर ना होही। पुनि पुनि अंगत कहे सब पाही, मरन भयउ कछु संशय नाही।
जिया जी आप
पाठ पढ़ती रहो यशोधरा, मन को बहुत सुकून मिलता है।
मैं समझ रही हूँ जिया जी, आज जो कुछ भी हुआ उससे आपके दिल पर क्या गुजर रही होगी।
प्रतिभा के जाने के बाद मैंने अपने बच्चों को किसी भी चीज़ की कमी महसूस होने नहीं दी। उनके मुंह से निकलते ही उनकी मैं हर ख्वाहिश पूरी कर देता था। लेकिन एक बात आज समझ में आई, एक बाप कभी माँ नहीं बन सकता। काश कि मेरी बच्ची की भी माँ होती।
मैं मैं प्रतिभा की कमी तो पूरी नहीं कर सकती जिया जी, मैं प्रतिभा की जगह नहीं ले सकती।
लेकिन जब तक कनिका की शादी किसी अच्छे घर में नहीं हो जाती, उसके साथ उसकी माँ की तरह रहूंगी, इतना वादा जरूर करती हूँ। और रहा सवाल आज के रिश्ते का, जिया जी बहुत अच्छा हुआ। अरे ऐसी छोटी सोच वाले लोगों के घर में हमारी बेटी नहीं जाएगी।
पुनियस बचन कहत सब भये।
बिन माँ के बच्चों का यही हाल होता है। कनिका कितनी बिगड़ी हुई और जिद्दी लड़की हो गई है।
आप अपने बच्चों को और उनके संस्कारों की ओर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पाए। और वैसे भी एक बिना मां की बच्ची से उम्मीद भी क्या की जा सकती है। आज अगर आपकी पत्नी होती तो क्या आपकी बच्ची इस तरह इधर उधर घूमती रहती?
मुझे उनके पास जाना ही होगा। ऐसे वक्त में मैं उन्हें अकेला नहीं छोड़ सकती। रुको, क्या कहोगी जाकर? यही कि तुम इतने साल जेल में रही। ये भी सोचा है सच जानने के बाद तुम्हारी बेटी की शादी होगी? लेकिन मैं उन्हें इतनी तकलीफ में नहीं देख सकती। ठीक है, तुम जाना चाहती हो ना तो बेशक जाओ, मगर मेरी एक बात याद रखना, दुनिया को सच पता चल जाए तो ना ही तुम्हारी बेटी से कोई शादी करेगा और ना ही तुम अपने पति को सुख दे पाओगी।
सानिया, अरे सानिया, एक मिनट एक मिनट, मैं खोलता हूँ। तुम्हें क्या चाहिए? ये डब्बा चाहिए ना? मुझे कह दिया होता।
खुल नहीं रहा।
मैं खोलता हूँ। पर तुम्हें इसे चाहिए क्या?
इसमें आम पापड़ है, मेरा बहुत मन कर रहा था खाने का।
इस टाइम पे तुम्हें आम पापड़ खाना है?
हाँ।
हद करती हो सानिया। ये, ये नहीं है।
अरे इसी में तो रखा था।
मम्मी ने खा लिया होगा, और किसी में होगा।
मैंने सारे डब्बे भी चेक कर लिए, खत्म हो गया। कोई बात नहीं, कल जाके ले लेंगे।
पर तुम्हें तो आज खाना ना।
हाँ, पर अभी कैसे जाएंगे?
मेरा एक दोस्त है, उसकी दुकान है, शायद उसकी दुकान में आम पापड़ मिल जाए। We can try.
संस्कार इतनी रात को?
भाई दोस्त उठा देंगे, दुकान खुलवा लेंगे, तुम आओ तो सही। आम पापड़ खाना ना तुमने, तो खाएंगे।
हाँ, मगर हम कल भी तो ले सकते हैं।
अरे अरे कल की बात कल देखेंगे, नहीं तो आंटी जाग जाएगी। आंटी कहाँ है?
अरे हाँ, मैं तो काफी देर से किचन में हूँ, मैंने भी उन्हें नहीं देखा।
अच्छा,
कहाँ चली गई?
बाहर तो नहीं है आंटी? बाहर तो नहीं गई?
मैं बाहर देखती हूँ, तुम वहां देखो। आंटी।
मुझे उनके पास जाना ही होगा।